ताकि आप हमारी आने वाली विडियो भी देख सके और बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूले इससे हमें और भी बहुत शुद्धगी किसी भी खाने में डाल दिया जाए तो स्वाग दो गुना हो जाता है। हमारे देश में खाने की कलपना शुद्धगी के बिना नहीं की जा सकती हैं लेकिन कई सारे लोगों को लगता है कि शुद्धगी के खाने से उनका वेट घेन हो जाएगा जिसके चलते वो खाने से परहस करती हैं। पर आप जानते हैं कि शुद्धी खाने से वे नहीं होता बल्कि ये हमारी सेहत को कई तरह से फाइदा पहुँचाता है। आयूर्मेद के अनुसार रोजाना शुद्धी खाना सेहत के लिए अच्छा माना गया है। यह सिर्फ खाने का स्वाध ही नहीं बढ़ाता बल्कि हमारे बॉडी सेल के लिए नुट्रीशन का सोर्स भी है जो शुद्धी खाने से हड़ी मजबूत और बहतर होती है। मेटाबॉलिक रेट में सुधार होता है। मेंटल हेल्थ के लिए अच्छा है। इसके अलावा एंटी एजिंग याददाश्ट, तेज पाचन में सुधार, स्किन हेल्दी आखों के लिए भी फाइदेमंद माना जाता है कि घी में गुड कॉलिस्ट्रॉल होता है जो हमारी बॉडी के लिए फाइदेमंद माना जाता है। इसमें विटामिन ये के D, E, R, K भी पाया जाता है। घी बलड प्रेशर और कॉलिस्ट्रॉल के पेशन्ट के लिए भी फाइदेमंद है। ये शरीर के मेटाबॉलिस्म को बढ़ा कर बैड कॉलिस्ट्रॉल कंट्रोल करने में मदद करता है। तो वहीं कई लोगों को लगत है कि रोजाना शुद्ध घी खाने से वेट घेन हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। इस बात पर डिपेंड करता है कि आप इसे खा कैसे रही है। ये घी में हेल्दी फैट, ओमेगा-3 फैटी एसेड और ओमेगा-6 होते हैं। देली दो-तीन चम्मच ये खाने से वजन घटाने में मदद मिलती है, क्योंकि घी शरीर में फैट सेल्स को जमा कर उसे जलाता है, जिससे शरीर को एनरजी मिलती है। इस तरह ये बॉडी की चरबी को एनरजी में चेंज करता है, जिससे वजन घटाने में मदद मिलती है। इंडियन्स काउंसिल ओफ मेडिकल रिसर् हो, हेपेटो मेंगाली हेपेटाइटिस हो या हाई कोलेस्ट्रॉल की परेशानी हो तो उन्हें घी अपने खाने में शामिल नहीं करना चाहिए. तो वही कई लोगों के मन में सवाल होता है कि गाय का घी खाना सेहत के लिए फाइदे मन होता है या भैंस का. ऐसे एक्सपर्ट का कहना है कि दोनों ही तरह के घी अच्छे होते हैं लेकिन गाय का घी हेल्थ के लिए ज्यादा बेनिफिशियल है. इसमें विटामिन, कैल्शियम, मिल्जन, पोटेशियम और फॉसफोरस के साथ ही एंटी आक्सिदेंस भी पाए जाते हैं जो वजन कम करने में हेल्पफुल होता है. पेट में गर्मी शांत करता है, माइग्रेन या सिर्दर्ट से राहत दिलाता है, तो गाय भैंस का ही वजन बढ़ाने में हेल्पर होता है. मानसिक रोग दूर करने में मदद करता है, हाइपर टेंशन कम करता है. इसके अलावा हमेशा गर्म धी ही खाना चाहिए, क्योंकि थंड़क डाइजेस्टिव सिस्टम तक पहुँच नहीं पाता जिसकी वज़से परेशानी होती है, तो ये शुद्धी से जुड़ी जरूरी जानकारी.